Good morning students. Students, इस वीडियो लेक्चर में हम इनफिक्स एक्सप्रेशन को postfix expression में कैसे कन्वर्ट करते हैं इसको जो है सॉल्व करके दिखाएंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस तरह के प्रॉब्लम जो है ए के टी यू यूनिवर्सिटी में बार बार आ रहे हैं, तो इसलिए मैंने सॉल्व किया है। आइए इसको देखते हैं। देखिए, प्रॉब्लम दिया है कि root of the quadratic equation x minus b plus under root b square minus four a c divided by two a in postfix form. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको जो अंडर रूट है इसको जो है हम पावर हाफ में कन्वर्ट करके जहाँ जहाँ पर पावर है उसको जो है ये सिंबल कैरेट सिंबल लगा करके राइट कर देंगे। इसके बाद ये हमारा जो सिंबल है इनफिक्स फॉर्म में हो गया। इसके बाद जो है हम इसको हमारा जो भी कन्वर्जन होता है वह स्टैक में होता है, तो स्टैक के थ्रू आइए इम्प्लीमेंट करते हैं। तो देखिए, मैंने जो है सबसे पहले यहाँ पर तीन कॉलम बना लिया, सिंबल, स्टैक, स्टैक का ए जो एरो है, एरो जो है टॉप की तरफ है और जो टेल है वह जो है बॉटम की तरफ है। Okay students, postfix expression यहाँ पर तीसरा कॉलम है। अब सबसे पहले हमारा जो सिंबल है यक्स है, तो यक्स को हम क्या करेंगे, सिंबल को सिंबल वाले कॉलम में राइट करेंगे। और इसके बाद जो है यहाँ पर स्टैक में अभी कुछ पुश नहीं हुआ है, तो postfix expression में यहाँ पर यक्स राइट किया। इसके बाद अगला सिंबल असाइनमेंट ऑपरेटर है, तो अगला सिंबल असाइनमेंट ऑपरेटर को लिया। तो जो ऑपरेटर होगा उसको हम स्टैक मेमोरी में क्या करेंगे, पुश करेंगे। तो इस सिंबल को स्टैक में पुश किया तो पहला सिंबल हमारा आ गया, पहला सिंबल आ गया जो है असाइनमेंट ऑपरेटर। और postfix expression में जो है यहाँ पर एक्स रहेगा। फिर अगला सिंबल हमारा होगा लेफ्ट पैरेंथेसिस, तो इसको देखिए यहाँ पर हमने जो है करके रखा है क्योंकि समय बचाने के लिए। तो अगला देखिए सिंबल हमारा क्या होगा, लेफ्ट पैरेंथेसिस होगा। तो इसके बाद असाइनमेंट हमारा जो है बॉटम में रहेगा और यह जो है लेफ्ट पैरेंथेसिस जो होगा टॉप पर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर postfix expression में क्या होगा, एक्स रहेगा। इसके बाद अगला सिंबल माइनस आएगा, तो माइनस को हमने देखिए यहाँ पर आ, यहाँ पर लिया है और इसको जो है स्टैक में जो है पुश किया तो इसके ऊपर आ जाएगा माइनस, तो यहाँ पर postfix expression में यक्स रहेगा। इसके बाद बी आएगा, तो देखिए बी को हमने जो है यहाँ पर postfix expression में राइट करेंगे और यहाँ पर कोई चेंज नहीं होगा। तो स्टैक में जो है हमारा जो है यहाँ पर वही सिंबल रहेंगे। इसके बाद बी के बाद जो है देखिए अगला जो सिंबल है प्लस आएगा, तो प्लस को यहाँ पर देखिए बी के बाद देखिए प्लस आ गया, तो बी के बाद प्लस आएगा तो हमारा जो प्लस देखिए यहाँ पर जो है इसके पहले स्टैक में माइनस था, तो प्लस एंड माइनस दोनों का प्रेसिडेंस सेम है, तो माइनस क्या करेगा, एक्शन करेगा और माइनस जो है यहाँ पर स्टैक आउट हो जाएगा या पाप हो जाएगा, तो एक्स बी माइनस आ गया। ओके, इसके बाद जो है अगला जो सिंबल है पैरेंथेसिस है, पैरेंथेसिस को लिया यहाँ पर सिंबल को, इसके बाद जो है इसको पुश किया तो यहाँ पर ये सिंबल आ गया यहाँ पर, और यहाँ पर कोई चेंज नहीं होगा, एक्स बी माइनस। इसके बाद जो है पैरेंथेसिस के जस्ट बाद जो है सिंबल है बी, तो बी को लिया और बी हमारा जो है यहाँ पर कोई चेंज नहीं होगा और यहाँ पर एक्स बी माइनस बी हो जाएगा। बी के बाद अगला सिंबल है कैरेट सिंबल, जिसे हम एक्सपोनेंट के लिए यूज कर रहे हैं, तो एक्सपोनेंट आएगा तो यहाँ पर जो है टॉप पर जो है कैरेट सिंबल हो जाएगा और यहाँ पर एक्स बी माइनस बी हो जाएगा। इसके बाद स्टूडेंट टू आएगा, तो टू हमारा जो है जो है एक्सप्रेशन postfix expression के एंड में आ जाएगा, x B minus B two. इसके बाद अगला सिंबल माइनस, माइनस आएगा तो माइनस हमारा क्या होगा, आ, जैसे ही जो है स्टैक में आएगा तो माइनस एंड कैरेट में जो है कैरेट का जो प्रेसिडेंस होता है, रैंक होता है, हाई होता है, तो इसलिए जो है कैरेट जो सिंबल होगा एक्शन करेगा और एक्शन करने के बाद पॉपअप हो जाएगा। तो पॉपअप हो गया तो यहाँ पर आ गया postfix expression में, तो x B minus B two caret symbol. Okay student, इसके बाद जो है हमारा आ गया अगला, अगला सिंबल लेंगे जो है फोर, फोर को लेंगे तो फोर हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर कोई चेंज नहीं होगा, यहाँ पर आ जाएगा एक्सप्रेशन में फोर। इसके बाद जो है अगला सिंबल जो है एस्ट्रिस्क, एस्ट्रिस्क लेंगे तो क्या होगा, यह हमारा जो है टॉप पर जो है हमारा जो है यह पुश हो जाएगा स्टैक में। इसके बाद यहाँ पर कोई चेंज नहीं होगा, X B minus B two caret four. इसके बाद जो है अगला सिंबल ए आएगा, तो ए को क्या करेंगे हम, ऑपरेंड है ए, तो इसको जो है ये ध्यान देना है कि हमारा जो भी ऑपरेटर होता है वही स्टैक में पुश होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए यहाँ पर हमारा जो है यह postfix expression के एंड में हमारा ए आ जाएगा। इसके बाद जो है अगला सिंबल ए, ए इंसर्ट करेंगे। तो जैसे ही देखिए अब यहाँ पर इसके ए से पहले जो है यहाँ पर स्टार जो जैसे सिंबल हम लेंगे तो मेमोरी में जो है स्टैक मेमोरी में पहले से ऑलरेडी जो है एक एस्ट्रिक सिंबल है, तो दोनों का प्रेसिडेंस बराबर है। तो ये पहले ये हमारा क्या होगा, यह एस्ट्रिक सिंबल क्या करेगा, यह जो है एक्शन करेगा और आउट हो जाएगा। तो अगला जो हमारा एक्सप्रेशन होगा इसके जो है एंड में एस्ट्रिक सिंबल आ जाएगा और जो करंट एस्ट्रिक्स का इसको रिप्लेस कर देगा, तो यहाँ पर माइनस एस्ट्रिक्स रहेगा। ओके बाद हमारा जो है postfix expression इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद इसके बाद हम सी सिंबल लेंगे, तो सी सिंबल यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर कोई चेंज नहीं होगा। इसके बाद जो है सी सिंबल जो है यहाँ पर एस्ट्रिक्स के बाद जो है आ जाएगा स्टूडेंट्स। इसके बाद क्लोजिंग पैरेंथेसिस लेंगे, क्लोजिंग पैरेंथेसिस जैसे जो है यहाँ पर सिंबल लेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, देखिए यहाँ पर स्टार्टिंग सिंबल, इसके बाद माइनस एस्ट्रिक्स, इसके बाद क्लोज हो जाएगा। तो जैसे ही हमारा जो है सिंबल जो है पैरेंथेसिस क्लोज होता है तो ये सिंबल हमारे क्या हो जाएँगे, जो भी होंगे वह पाप पॉपअप हो जाएगा। तो इसको देखिए मैंने जो है क्रॉस आउट कर दिया है, तो यह हमारा जो है एक्सप्रेशन के एंड में पहले पाप होगा एस्ट्रिक्स का, उसके बाद माइनस का पाप होगा। तो इसलिए जो है देखिए यहाँ पर एस्ट्रिक्स सी के जस्ट बाद एस्ट्रिक्स माइनस यहाँ पर रिप्रेजेंट किया गया है। इसके बाद जो है अगला सिंबल कैरेट लेंगे, कैरेट सिंबल जैसे ही लेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, यह देखिए यहाँ पर ये, ये जो है पॉपअप हो गया है, तो इसके बाद प्लस बचा यहाँ पर, तो इसके प्लस के जस्ट बाद जो है कैरेट सिंबल आ जाएगा। और इसके बाद जो है हमारा इसमें कोई यहाँ पर कोई चेंज नहीं होगा। इसके बाद अगला जो है पैरेंथेसिस आ जाएगा, लेफ्ट पैरेंथेसिस, इसको इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा, इसके कैरेट के जस्ट बाद जो है लेफ्ट पैरेंथेसिस इंसर्ट हो जाएगा और यहाँ पर जो है कोई चेंज नहीं आएगा। इसके जस्ट बाद आगे देखते हैं, तो इसके बाद स्टूडेंट जो है वन सिंबल लेंगे, तो वन सिंबल जो है हमारा जो भी infix expression का है जो है यह जो है यहाँ पर कोई चेंज नहीं आएगा। यहाँ पर वन लास्ट में आ जाएगा postfix expression में। इसके बाद जो है स्लैश सिंबल लेंगे जिसे जिससे डिवाइड करते हैं, तो ए सिंबल हमारा क्या होगा, यहाँ पर जो है स्टैक में जो है लेफ्ट पैरेंथेसिस यहाँ इसके जस्ट बाद जो है पुश हो जाएगा। इसके बाद टू लेंगे तो टू हमारा जो है टू ऑपरेंड है, तो ऑपरेंड हमारा जो है जाएगा जो है postfix expression में, वन के बाद यहाँ पर टू आ जाएगा। ओके, इसके बाद या क्लोजिंग पैरेंथेसिस हम सिंबल लेंगे तो क्लोजिंग पैरेंथेसिस क्या हो जाएगा, स्टैक में जैसे जाएगा लेफ्ट एंड राइट जो भी पैरेंथेसिस है, पैरेंथेसिस है इसके बीच में जो है स्लैश सिंबल है, यह जो है पेयरिंग पैरेंथेसिस कंप्लीट हो गया, मैच कर गया। तो ये जो है हमारा क्या होगा, यह जो स्लैश है यह जो है पॉप अप हो जाएगा स्टैक मेमोरी से। तो यहाँ पर देखिए इसको जो है वन टू के जस्ट बाद यहाँ पर दिखाया गया है। इसके बाद आगे जो है एक और पैरेंथेसिस क्लोजिंग पैरेंथेसिस को सिंबल हम लेंगे क्योंकि इनपुट एक्सप्रेशन में दिया गया है। तो इसके जस्ट बाद क्या होगा स्टूडेंट, यह तो पॉपअप हो गया। तो इसके बाद जो है अगेन जो है क्लोजिंग जो है पैरेंथेसिस यहाँ पर इंसर्ट हो गया या स्टैक के टॉप पर आ गया। तो यह देखिए अब यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो है हमारा जो है कंप्लीट जो है स्टार्टिंग एंड क्लोजिंग पैरेंथेसिस के बीच में जो भी सिंबल है यह पॉपअप होगा स्टैक मेमोरी से। तो कैसे पॉपअप होगा, पहले स्टैक को ये टॉप पर होता है वह जो है सिंबल पॉप आउट होता है, तो यह कैरेट होगा, उसके जस्ट बाद जो है प्लस होगा। तो देखिए यहाँ पर जो है इसके जस्ट बाद जो है कैरेट प्लस सिंबल यहाँ पर लिया गया है। इसके जस्ट बाद क्या होगा, अगला सिंबल होगा स्लैश, तो स्लैश सिंबल आएगा तो यह असाइनमेंट यहाँ से लेकर यहाँ तक पॉपअप हो गया। तो इसके बाद असाइनमेंट के जस्ट बाद स्लैश सिंबल आया, तो यहाँ पर कोई चेंज नहीं होगा। इसके जस्ट बाद जो है लेफ्ट पैरेंथेसिस सिंबल लेंगे तो लेफ्ट पैरेंथेसिस सिंबल क्या होगा, स्टैक में जो है टॉप पर आ जाएगा, assignment slash left parenthesis. Okay, इसके बाद जो है यहाँ पर अभी कोई चेंज नहीं होगा। इसके जस्ट बाद जो है टू ऑपरेंड आएगा, जब टू आएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस के जस्ट बाद जो है टू आ जाएगा ऑपरेंड। इसके बाद जो है स्टार एस्ट्रिस्क सिंबल जो है सेलेक्ट करेंगे तो स्ट्रेस सिंबल जो है हमारे जो है स्टैक के टॉप पर जो है इंसर्ट हो जाएगा, पुश हो जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर इसमें कोई चेंज अभी नहीं आएगा। इसके बाद जो है ए सिंबल लेंगे तो ए सिंबल ये हमारा ऑपरेंड है, तो ऑपरेंड हमारा क्या होगा, एक्सप्रेशन के एंड में जो है जा करके अटैच हो जाएगा। इसके बाद हमारा जो है क्लोजिंग पैरेंथेसिस सिंबल लेंगे, तो क्लोजिंग पैरेंथेसिस जैसे लेंगे तो हमारा क्या होगा, ये हमारा जो है कंप्लीट जो है पैरेंथेसिस स्टार्टिंग एंड क्लोज हो जाएगा। और इसके बाद इसके बीच में जो भी सिंबल है यह जो है पॉप आउट होगा। तो जब पॉप आउट होगा तो यह सिंबल हमारा जो है यहाँ पर एक के बाद में इंसर्ट हो जाएगा। तो इसको यहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे। एक्शन जो भी सिंबल का हो जाता है वह जो है पॉप आउट हो जाता है स्टैक मेमोरी से, इसलिए इसको यहाँ पर दिखाया गया है। इसके बाद जो है इसको इसलिए हमने क्रॉस आउट कर दिया। तो इसके बाद जब क्रॉस आउट कर देंगे तो क्या बचेगा, यहाँ पर असाइनमेंट बचेगा और स्लैश बचेगा। तो अब जो है हमारा जो है स्टैक में यही दो ही दो सिंबल है, तो टॉप पर जो है स्लैश होगा तो स्लैश पहले यहाँ पर आउट होगा, इसके जस्ट बाद असाइनमेंट ऑपरेटर आउट होगा। तो इस तरह से स्टूडेंट आप देखिए ध्यान से, यहाँ पर जो भी हमारा जो है यहाँ पर लास्ट एक्सप्रेशन है, यह फाइनल जो है postfix expression of the given input expression. तो इस तरह से स्टूडेंट यहाँ पर आपने आप जो है देखिए जो है thus Polish notation of given input expression is a हो गया। यही ये, ये, ये जो डेटा है रिजल्ट है इसको यहाँ पर हमने राइट कर लिया, यही हमारा राइट आंसर हो गया। इसी को हम क्या कहते हैं, रिवर्स पॉलिश नोटेशन भी कहते हैं, postfix एक्सप्रेशन को रिवर्स पॉलिश नोटेशन भी कहते हैं। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो लेक्चर अच्छा लगे तो आप जो है अपने दोस्तों को भी इसको शेयर करके बताइए। जय हिंद।